Prahar Times की news देखने के लिए फेसबुक पर लाइक करें, यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें।
मैं islamuddin khan और आप देख रहे हैं Prahar Times. डॉक्टर कफील वो चेहरा है जो Gorakhpur BRD medical college oxygen कांड में आरोपी बनाए गए थे, जहां ऑक्सीजन की कमी से कई बच्चों की मौत हो गई थी और योगी सरकार ने इन पर मामला भी दर्ज किया था। और दूसरी तरफ डॉक्टर कफील के साथ लोग खड़े हुए भी नजर आए, क्योंकि डॉक्टर कफील अपने जेब के पैसे से बच्चों के लिए ऑक्सीजन की व्यवस्था की थी। और तभी से डॉक्टर कफील को यूं कह सकते हैं कि यू-, ये यूपी सरकार के निशाने पर आ गए थे। योगी आदित्यनाथ ने NSA के तहत इन्हें जेल में बंद करा दिया था एक भड़काऊ भाषण देने के मामले में। पूरा देश तभी से डॉक्टर कफील को रिहा करने की मांग सोशल मीडिया में कर रहा है। डॉक्टर कफील पिछले 6 महीने से जेल में बंद हैं और ऊपर से इनकी हिरासत की अवधि भी 3 महीने के लिए बढ़ा दी गई थी, मगर अब Allahabad हाई कोर्ट ने सुनवाई करते हुए डॉक्टर कफील को रिहा करने का आदेश दिया है। यहां तक कि उनके ऊपर लगे NSA को भी रद्द कर दिया है। कोर्ट ने यह भी कहा है कि NSA के तहत डॉक्टर कफील को गिरफ्तार कर जेल में बंद कर देना और 3 महीने की हिरासत अवधि बढ़ा देना ये पूरी तरह से गैर कानूनी करार दिया है। यानी कि कहीं ना कहीं योगी सरकार क्या बदले की भावना से डॉक्टर कफील पर NSA लगवाकर उन्हें जेल में डाल दिया था, ये सबसे बड़ा सवाल बना हुआ है। दरअसल अलीगढ़ विश्वविद्यालय में 13 दिसंबर 2019 को CAA, NRC, NPR के खिलाफ भड़काऊ भाषण देने के मामले में UP Police ने डॉक्टर कफील पर NSA लगाकर इन्हें गिरफ्तार कर जेल में डाल दिया था। मगर इलाहाबाद हाई कोर्ट ने आदेश सुनाते हुए कहा कि NSA के तहत हिरासत में लेना और अवधि बढ़ाना गैर कानूनी है और डॉक्टर कफील को तुरंत रिहा किया जाए। तो तमाम खबरों को जानने के लिए देखते रहिए Prahar Times.